हेलो फ्रेंड्स, मैं Deepak Patidar आपका स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि अगर आप diploma holders या फिर आपने टेंथ ट्वेल्थ के बाद कोई भी पॉलिटेक्निक डिप्लोमा किया हुआ है तो आप SSC CHSL के लिए एलिजिबल है या नहीं। दोस्तों, SSC CHSL twelfth के बाद एग्ज़ाम दिया जाता है जो कि ट्वेल्थ लेवल पे SSC कंडक्ट करवाता है, लेकिन अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है तो आप SSC CHSL के लिए अप्लीकेबल है। क्योंकि अगर हम C H S L, S S C C H S L के नोटिफिकेशन को अगर देखते हैं तो उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अगर हम देखते हैं तो उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में रिक्वायर्ड होता है ट्वेल्थ, या तो आप ट्वेल्थ क्वालिफाइड हो या उसके ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट आपने अगर कोई कोर्स या फिर कुछ किया हो तो आप SSC CHSL के लिए अप्लीके CHSL के लिए एलिजिबल है। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि आप अगर diploma holder हो तो किन किन एग्जाम्स के लिए आप एलिजिबल हो। दोस्तों, किसी भी एग्ज़ाम, कोई भी सेंट्रल एग्ज़ाम या फिर स्टेट लेवल की कोई एग्ज़ाम होती है जिसमें ट्वेल्थ या फिर ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट कोई डिग्री या फिर कोई डिप्लोमा अगर मांगा जाता है तो आप उन एग्ज़ाम्स के लिए एलिजिबल होते हैं, क्योंकि डिप्लोमा को, पॉलिटेक्निक डिप्लोमा को ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट माना जाता है। तो आप अगर diploma holders हो तो आप SSC CHSL या फिर कोई भी स्टेट लेवल या नेशनल लेवल की कोई भी एग्ज़ाम्स होती है जिसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज में ट्वेल्थ और ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट में कुछ भी अगर क्वालिफिकेशन मांगा जाता है तो आप उसके लिए एलिजिबल होते हैं।